Hallo DLG Familie, ना wie geht's? इस वीडियो में हम देखेंगे जी Telc DTZ Exam का Schreiben का Teil 2, जो कि होता है Bildbeschreibung। तस्वीर आपको दी जाती है जिसको आपने एग्जामिनर के सामने डिस्क्राइब करना होता है। पिछले ही हफ्ते मेरी कुछ लर्नर्स का Telc DTZ Exam था, तो उसमें से एक को क्या तस्वीर आई वो हम अभी देखने लगे हैं। Los geht's! तो ये तस्वीर आई थी जी डिस्क्राइब करने के लिए। वीडियो यहाँ पॉज करें और सोचें आप इस तस्वीर के बारे में क्या-क्या चीज़ें कह सकते हैं ताकि आपकी प्रैक्टिस भी साथ-साथ हो जाए। अब हम देख लेते हैं कि इसको हम किस तरह से डिस्कस करेंगे। शुरू आप इस तरह से कर सकते हैं। Auf den ersten Blick kann ich einen Mann sehen। पहली नज़र में मैं देख सकती हूँ एक आदमी। Ein alter Mann sitzt auf der Sitzbank। कि एक बूढ़ा आदमी बैठा हुआ है किस पर? खाली Bank भी आप लोग बोल सकते हो, auf der Bank। Bank कहते हैं जी इस बेंच को, और आप इसको sitzt लगाकर भी कह सकते हो, तो इसको दोनों तरह से हम बोल सकते हैं। तो वो बैठा हुआ है बेंच पर। Er ist ungefähr fünfundfünfzig Jahre alt। वो इतने साल का है। Er hat keine Haare, उसके कोई भी बाल नहीं हैं। Er trägt ein hellblaues, gestreiftes Hemd। उसने पहन रखी है एक लाइट ब्लू gestreiftes, ending A S की लगाकर, वरना बेसिक वर्ड है gestreift, कहते हैं लाइनों वाली। तो उसने पहन रखी है एक लाइनों वाली लाइट ब्लू शर्ट und blaue Jeans और नीली जीन्स। याद रखिएगा एंडिंग्स का ज़रा आप अगर ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा, अगर उसके प्रॉपरली आप उनको यूज़ करें तो। Die Bank ist braun und besteht aus Holz। कि जो बेंच है वो ब्राउन है और बना हुआ है लकड़ी का। ये कॉम्बिनेशन लिख लीजिए, बड़ा आपको काम आएगा। Bestehen aus कहते हैं बना हुआ होना किसी चीज़ से ना, to consist of, to be made of के मतलब में इसको हम इस्तेमाल करते हैं। तो जो चीज़ जिससे बनी हो आप उसके बारे में इसको यूज़ कर कर Bildbeschreibung में काम में ला सकते हैं। आगे आप कुछ और बातें भी कर सकते हैं, जैसे कि Der Mann sitzt draußen und liest eine Zeitung। अब ये देखें, जब भी पिक्चर में कोई बंदा कहाँ होगा, होटल में, कमरे में, किचन में, कहीं भी, तो आप वो भी बता सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर ये आदमी बाहर बैठा है तो आपने कहा कि आदमी बाहर बैठा है और अखबार पढ़ रहा है, जैसे कि हमको दिख रहा है। Ich nehme an, dass er jeden Tag Zeitung liest। मुझको लगता है कि वो हर दिन अखबार पढ़ता है। Es ist sehr wichtig für ihn।
Informiert zu sein. इसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि वो ख़ुद को इन्फॉर्म रखे, यानी कि आसपास में क्या हो रहा है उसको हमेशा पता होना चाहिए। ये उसके लिए ज़रूरी है। ये हम खुद से बातें सोच सोच कर बता रहे हैं इस आदमी के बारे में। Er möchte immer wissen, वो हमेशा जानना चाहता है, was in der Welt oder in der Region passiert. वो हमेशा जानना चाहता है कि दुनिया में या उसके इलाके में क्या कुछ हो रहा है। मौसम की बात आप ज़रूर किया करें, कपड़ों को साथ मैच करके, जैसे कि Es ist sicherlich Sommer, weil der Mann leichte Klamotten trägt. It is surely summer, surely गर्मियाँ हैं क्योंकि आदमी ने हल्के कपड़े पहन रखे हैं। Das Wetter ist sehr schön und die Sonne scheint. कि मौसम बड़ा अच्छा है, प्यारा है और सूरज चमक रहा है क्योंकि हमको Sonnenlicht दिख रही है ना यहाँ पर, ठीक है। Ich kann oben links grüne Pflanzen sehen und natürlich auch Gras. मुझको ऊपर लेफ्ट साइड पर पौधे दिख रहे हैं और ज़ाहिरी बात है घास भी, जैसे कि यहाँ पर सारी आपको दिख रही है। Im Hintergrund auf der rechten Seite sehe ich eine Wand. पीछे में राइट साइड पर मुझको एक दीवार दिख रही है। मुझे काफ़ी सारे लर्नर्स ने बताया है कि Bildbeschreibung में एग्जामिनर्स कभी-कभी उनको ज़्यादा बात करने नहीं देते, तो शुरू में जो पॉइंट्स आप बोलें ज़रूर उनको ध्यान में रख के और फ्लुएंसी में बोलें, यानी आपकी फ्लुएंसी अच्छी होनी चाहिए, लफ्ज़ों को आप कैसे बोलते हैं वो सही होना चाहिए और उसके साथ साथ एंडिंग्स वगैरह सही लगानी है। एंडिंग से मैंने मतलब क्या, एडजेक्टिव की एंडिंग्स, वर्ब की फॉर्म्स, वर्ब की पोजीशन वगैरह जितनी सही हो सके उतना आपने अच्छा सा इंप्रेशन देने की ट्राई करनी है, क्योंकि एग्जामिनर आपको Bildbeschreibung करते हुए कभी भी रोक सकते हैं, तो इसलिए शुरू का इम्प्रेशन बड़ा अच्छा रहना चाहिए। जब आप एक तस्वीर में जो जो चीज़ें थीं मेन उनको डिस्कस कर लिया और एग्जामिनर ने अगर नहीं रोका तो फिर आप उस पिक्चर को अपनी मेमोरीज़ के साथ, अपने एक्सपीरियंसेस के साथ भी मैच कर सकते हैं, जैसे कि Dieses Bild erinnert mich an meinen Vater, weil er auch sehr gerne Zeitungen gelesen hat. ये पिक्चर मुझको याद दिला रही है मेरे अब्बा की, क्योंकि वो भी बहुत शौक़ से अखबारें पढ़ते हैं। याद रखिएगा कि जैसी पिक्चर होगी उसके अकॉर्डिंग आप लोग इस लाइन को चेंज कर कर के बोल देंगे। जैसे अगर छोटे बच्चों की तस्वीर हुई तो आप कह सकते हो erinnert mich an meine Kindheit, मेरे बचपन की याद दिला रही है, और इस तरह बाकी चीज़ों की भी।
अच्छा, उसके बाद हम आगे ही चलते जाएंगे। याद रखिए, मैं हमेशा अपने लर्नर्स को कहती हूँ कि ये सच्चाई का इम्तिहान नहीं है, कहानियाँ बनाने और सुनाने का इम्तिहान होता है। सच्ची झूठी जैसी भी आप चाहें, आप उसी टाइम कहानियाँ बनाकर सुना सकते हो। जैसे ये कुछ भी सच्चा नहीं है, लेकिन मैंने ख़ुद से बनाकर लिखा हुआ है। तो er hatte ein jährliches Zeitungsabonnement. Ich und meine Geschwister hatten auch selbstverständlich die Möglichkeit, die Zeitungen zu lesen. अब अब्बा की ही बात चल रही है कि उन्होंने एक साल का पैकेज कराया हुआ था अखबार, ख़बरों का। अखबार घर पर हर रोज़ हमारे आती थी, तो मैं और मेरे बहन भाइयों को भी ज़ाहिरी बात है कि फिर उनके पास भी पॉसिबिलिटी होती थी कि हम अखबारें पढ़ सकें। Manchmal hat unser Vater uns die Zeitung vorgelesen. Vorlesen कहते हैं पढ़कर सुनाना या ऊंची पढ़ना ना। तो कभी-कभी अब्बा हमको ख़बरें पढ़कर, अखबार पढ़कर सुनाते थे। ठीक है, तो इस तरह करके आप कुछ भी कहानी जिस पिक्चर जो आपको आए उसके बारे में बनाकर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी घर पर, ताकि आप रियल Exam में भी अच्छे से बोल पाएँ। फिर कुछ क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जाएंगे उस पिक्चर के बारे में जो आपने बातें की होंगी उनमें से, या ख़ुद से नए क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं। तो इस पिक्चर से रिलेटेड मैंने एक क्वेश्चन बनाया है, जैसे कि Wie informieren Sie sich? आप ख़ुद को कैसे इन्फॉर्म करते हैं कि आसपास में क्या हो रहा है, दुनिया में क्या हो रहा है, आप किस तरह से ख़ुद को उसके बारे में मालूमात फ़राहम करते हैं। तो जवाब कुछ इस तरह से हो सकता है। Heutzutage hat man verschiedene Möglichkeiten, sich zu informieren. कि आजकल किसी के पास बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं ख़ुद को इन्फॉर्म करने की। Zum Beispiel, मिसाल के तौर पर, Zeitungen, Videonachrichten, Zeitschriften und so weiter. अखबारें, वीडियो की जो रिपोर्ट्स हैं वो, ख़बरों वाली ना, और मैगज़ीन्स वगैरह। Aber ich informiere mich über Updates und Neuigkeiten durch Nachrichtenkanäle wie DW oder BBC. यानी कि इन चीज़ों के थ्रू हम अपने आप को इन्फॉर्म कर सकते हैं, लेकिन मैं ख़ुद को किस तरह से मालूमात फ़राहम करती हूँ अपडेट्स के बारे में कि क्या चीज़ें हुई हैं या नई नई ख़बरों के बारे में, वो है जी ख़बरों वाले चैनल्स के ज़रिए, जैसे कि डॉयचे वेले हम सबको पता है कि जर्मनी का न्यूज़ चैनल है और एक चैनल है वैसे भी, और जो बीबीसी का तो हम सभी को पता ही है। Aber wenn ich Freizeit habe, लेकिन जब मेरे पास फ्री टाइम हो, dann lese ich auch Zeitungen und Zeitschriften, फिर मैं अखबार भी पढ़ती हूँ और मैगज़ीनें भी। Aber am besten gefallen mir Videosendungen, लेकिन सबसे ज़्यादा मुझको पसंद है क्या? वीडियो रिपोर्ट्स ना। तो इस तरह करके आप आंसर दे सकते हैं।
इन्हीं स्टूडेंट के साथ दूसरे जो पार्टिसिपेंट थे Exam के, उनको ये पिक्चर आई थी, जो कि आप वीडियो पॉज करके ख़ुद से प्रैक्टिस के लिए चेक इसको कर सकते हैं कि आप किस तरह से इसको करेंगे। इस वीडियो को देखने का बहुत शुक्रिया। क्या इसने आपकी हेल्प की है? अगर हाँ तो मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। अपने उन Language Learning फ्रेंड्स के साथ जिनका जल्दी ही Telc DTZ Exam होने वाला है, उनके साथ इसको ज़रूर शेयर करें। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Tschüss।